Hello friends, welcome back to our channel education and learning point. दोस्तों, ये आज का हमारा टेस्ट नंबर इकतालीस है। तो चलिए शुरुआत करते हैं पहले प्रश्न की। पहला प्रश्न है हमारा, किस देश को विश्व का कॉफ़ी बाउल कहा जाता है? तो किस देश को विश्व का कॉफ़ी बाउल कहा जाता है? तो वो कहा जाता है ब्राज़ील को। Option D is correct. Bharat में जो कॉफ़ी सबसे ज़्यादा उत्पादन होता है तो वो किन राज्यों में होता है? तो वो होता है सबसे पहले नंबर पर तो कर्नाटक, कर्नाटक का होता है। दूसरे पे आता है केरल और तीसरे पे आता है हमारा तमिलनाडु। और इनमें कितना परसेंट कॉफ़ी उत्पादन होता है? तो जो कर्नाटक है वहाँ पर होता है 53 परसेंट कॉफ़ी का उत्पादन होता है। केरल में होता है हमारा 28 परसेंट, ट्वेंटी एट परसेंट होता है। और जो तमिलनाडु है उसमें कितना होता है प्रोडक्शन? 11 परसेंट। यानी कि सबसे ज़्यादा जो उत्पादन होता है वो कर्नाटक में 53 परसेंट होता है कॉफ़ी का उत्पादन। केरल में दूसरे नंबर पे आता है केरल, जिसमें 28 परसेंट कॉफ़ी का उत्पादन होता है। और तमिलनाडु है जिसमें कॉफ़ी का जो प्रोडक्शन होता है वो कितना होता है? सिर्फ और सिर्फ 11 परसेंट, यानी कि जो सबसे कम है। नंबर वन पे आता है हमारा कर्नाटक, केरल और तमिलनाडु। तो हमारा जो इसका आंसर है option D is correct, Brazil. अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है दो, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने पर राज्य की नीति निदेशक सिद्धांतों को बताता है? तो राज्य के जो नीति निदेशक सिद्धांतों को बताता है तो वो कौन सा आर्टिकल है? तो वो है हमारा अंतर्राष्ट्रीय शांति और सुरक्षा को बढ़ावा देने के लिए, तो वो है हमारा article 51। Option B is correct, option B is correct, यानी कि इक्यावन। तो इसमें क्या है? इसमें है अंतर्राष्ट्रीय शांति सुरक्षा में अभिवृद्धि, ये आता है हमारा आर्टिकल 51 में। अच्छा, आर्टिकल 49 में क्या आता है? आर्टिकल जो 49 है इसमें क्या आता है? तो इसमें आता है राष्ट्रीय महत्व के स्मारकों, स्थानों और वस्तुओं का संरक्षण। ये आ गया हमारा आर्टिकल 49 में। और 41 में हमारा क्या आता है? 41 जो है हमारा, इसमें आता है कुछ दशाओं में काम, शिक्षा और लोक सहायता पाने का अधिकार। ये आता हमारा आर्टिकल 41 में। अच्छा, जो इसका आंसर था वो क्या था? वो था हमारा आर्टिकल 51। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है तीन, स्वर्ण क्रांति का संबंध किससे है? स्वर्ण क्रांति जो होती है वो किससे संबंधित होती है? तो वो हमारी किससे संबंधित होती है? वो मती होती है हमारी शहद और बागवानी से। Option C is correct. अंडे, अंडा हमारा किससे संबंधित, कौन सी क्रांति है? मैंने पहले वाले टेस्ट सेशन में आपको बताया है इसके बारे में, तो इसका आप हमें कमेंट सेक्शन में इसका आंसर ज़रूर दें कि अंडे के जो अंडा और तिलहन और मछली, ये कौन सी क्रांति से संबंधित हैं। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है चार, कौन सा राज्य म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? कौन सा राज्य है जो म्यांमार के साथ अपनी सीमा साझा नहीं करता? तो वो है हमारा Sikkim. Option C is correct. इनकी जो स्थिति है एक बारी मैं ऊपर ऊपर से आपको बता दूं, तो जो हमारा सिक्किम का जो पोर्शन होता है वो हमारा रहता है ये वाला पोर्शन सिक्किम, ठीक है, सिक्किम ये वाला पोर्शन रहता है। और जो हमारा अरुणाचल प्रदेश है वो यहाँ अरुणाचल प्रदेश का रहता है ये वाला पोर्शन। और जो हमारा मणिपुर, मणिपुर का जो रहता है वो मणिपुर का यहाँ रहता है नीचे। और सबसे जो नीचे साउथ के साइड में जो रहता है वो रहता है हमारा मिजोरम। मिजोरम जो मिजोरम की जो स्थिति रहती है वो हमारी इस साइड में रहती है। तो इसका जो आंसर है option C is correct, Sikkim. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है पाँच। स्कूली बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा था? स्कूली बच्चों के लिए मध्याह्न भोजन योजना शुरू करने वाला भारत का पहला राज्य था तो वो कौन सा था? Tamil Nadu. Option C is correct. तो इन्होंने जो मध्याह्न भोजन की शुरुआत की थी तो वो कौन सी सन में शुरुआत की थी? यानी कि मिड डे मील की जो शुरुआत की थी वो की थी इन्होंने 1962 में। 1962 में इन्होंने शुरुआत की थी। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है छः। संविधान का कौन सा अनु, अनुच्छेद, माफ़ कीजिए अनुच्छेद नहीं है, ये अनुच्छेद है, अनुच्छेद नए राज्यों के गठन से संबंधित है, तो वो कौन सा अनुच्छेद है? ये है हमारा आर्टिकल थ्री। ये आर्टिकल थ्री जो है हमारा, इसमें क्या है कि नए राज्यों का नाम वर्तमान राज्यों और पुराने राज्यों के क्षेत्रफल, सीमा व नाम में परिवर्तन, ये हमारा आर्टिकल थ्री के अंतर्गत आता है। आर्टिकल फोर में क्या है? आर्टिकल फोर जो है इसमें आता है पहली और चौथी अनुसूची के संशोधन तथा अनुपूरक, आनुषंगिक और पौराणिक पौराणिक विषयों का उपबंध करने के लिए अनुच्छेद दो तथा तीन के अंतर्गत बनाई गई विधियां। ये हो गया हमारा आर्टिकल फोर। आर्टिकल दो में क्या आता है हमारा? आर्टिकल दो में हमारा क्या आता है? तो वो हमारा आता है नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना। नए राज्यों का प्रवेश या स्थापना आर्टिकल दो में आता है। आर्टिकल फाइव क्या है हमारा? ये आता है संविधान के प्रारंभ में नागरिकता। तो ये इसका जो आंसर है हमारा वो है ऑप्शन, इसका आंसर क्या होगा? ऑप्शन बताइए, मैंने आपको इसके बारे में बता दिया है तो आप इसको ध्यान से देखें। इसका जो आंसर है वो है हमारा ऑप्शन थ्री, आर्टिकल थ्री जो है हमारा सही है। ऑप्शन जो हमारा डी, इसका आर्टिकल थ्री सही है। अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या है सात। मानव विकास रिपोर्ट पहली बार कब प्रकाशित हुई थी? मानव विकास रिपोर्ट जो पहली बार प्रकाशित हुई थी तो वो कब हुई थी? तो वो हुई थी हमारी उन्नीस सौ नब्बे में। ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है हमारा, प्रश्न संख्या है आठ। निम्नलिखित में से किसी, किसने भारत के संविधान के अनुच्छेद 370 का मसौदा तैयार किया था? जो 370 का मसौदा तैयार किया था भारतीय संविधान का, तो किसने किया था? तो वो किया था गोपाला स्वामी अयंगर ने। ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है नौ। वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा का प्रस्ताव किसने दिया? वर्धा योजना या बुनियादी शिक्षा का प्रस्ताव जो था वो किसने दिया था? तो वो दिया था महात्मा गांधी ने। ऑप्शन बी इज करेक्ट. और ये कब दिया था? ये दिया था उन्नीस सौ सैंतीस में दिया था। वर्धा नामक स्थान पर दिया था इन्होंने। इसमें क्या था कि वर्धा योजना जो थी इसमें शिक्षा के माध्यम से हस्त उत्पादन कार्यों के महत्व दिया गया था। तो option B is correct, Mahatma Gandhi, और उन्नीस सौ सैंतीस में इसकी शुरुआत की थी। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है दस। जैव विविधता दिवस की तारीख किस तारीख को मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है हमारा बाईस मई को। ऑप्शन डी इज़ करेक्ट. और किस सन में इसकी शुरुआत हुई थी? वो हुई थी उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी शुरुआत हुई थी। जैव विविधता दिवस की बाईस मई को मनाया जाता है और उन्नीस सौ तिरानवे में इसकी शुरुआत हुई थी। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है ग्यारह। निम्नलिखित में से कौन सी नदी पांचवी सबसे बड़ी और पश्चिम की ओर बहने वाली सबसे बड़ी नदी है? तो वो कौन सी है? कौन सी नदी है? तो वो है नर्मदा नदी। ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है बारह। प्रसिद्ध सांस्कृतिक स्थल रानी की बाव किस नदी के किनारे स्थित है? तो जो रानी की बाव है, तो सबसे पहले तो ये आपको पता होना चाहिए कि रानी की बाव है ये कहाँ पर स्थित है। ये जो रानी की बाव है ये गुजरात के पाटन में है, गुजरात के पाटन में स्थित है रानी की बाव। और ये कहाँ पर स्थित, किस नदी के किनारे? तो ये किस नदी के किनारे? तो सरस्वती नदी के किनारे स्थित है। ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है तेरह। भारत के संविधान के किस अनुच्छेद में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है? तो धन विधेयक की जो परिभाषा दी गई है तो वो किस आर्टिकल में दी गई है? तो वो हमारे दी गई है आर्टिकल 110 में। आर्टिकल 110 में धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। और इसमें आर्टिकल 44 में क्या है? आर्टिकल 44 जो है इसमें नागरिकों के लिए एक समान सिविल संहिता, ये आर्टिकल 44 में आता है। आर्टिकल हमारा 33 क्या कहता है इसमें है कि इस भाग द्वारा प्रदत्त अधिकारों को प्रवर्तित कराने के लिए उपचार, ये आ गया हमारा आर्टिकल 33। आर्टिकल 93 क्या है? आर्टिकल जो 93 है उसमें है लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, लोकसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष, ये हमारा आर्टिकल 93 में आता है। इसका जो आंसर है हमारा क्या है? आर्टिकल 110, यानी कि इसमें धन विधेयक की परिभाषा दी गई है। अगला प्रश्न, प्रश्न संख्या है चौदह। निम्नलिखित में से कौन सा आंदोलन वर्ष 1930 में महात्मा गांधी द्वारा शुरू किया गया था? तो महात्मा गांधी द्वारा कौन सा आंदोलन शुरू किया गया था 1930 में? तो वो शुरू किया गया था सविनय अवज्ञा आंदोलन। बाकियों के बारे में भी आप जान लीजिए। सबसे पहले इसमें जो सविनय अवज्ञा आंदोलन शुरू किया था वो था 1930 में। असहयोग आंदोलन जो था वो कब शुरुआत हुई थी इसकी? इसकी शुरुआत हुई थी 1920 में, जो कि सबसे पहले जिसकी शुरुआत की थी इन्होंने। और खिलाफत आंदोलन जो था वो हुआ था 1919 में इसकी शुरुआत हुई थी। खिलाफत आंदोलन की शुरुआत 1919 में हुई थी। भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी 1942 में। 1942 में भारत छोड़ो आंदोलन की शुरुआत हुई थी। जो इसका आंसर है वो है हमारा सविनय अवज्ञा आंदोलन, इसकी शुरुआत 1930 में हुई थी। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है पंद्रह। जनवरी 2022 तक यूनिफाइड पेमेंट्स इंटरफेस यूपीआई का उपयोग करके फंड ट्रांसफ़र करने की ऊपरी सीमा क्या है? तो उसकी फंड ट्रांसफ़र करने, करने की ऊपरी सीमा यूपीआई के तहत कौन सी है, कौन सी थी 2022 तक जनवरी में? तो वो कर दी गई है एक लाख रुपए। ऑप्शन ए इज़ करेक्ट. अगला प्रश्न हमारा प्रश्न संख्या है सोलह। 2019 में किस देश ने भारतीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को अपनी सर्वोच्च नागरिक सम्मान जायद पदक से सम्मानित किया? तो वो किस आ, स, किस प्रधानमंत्री को, मतलब प्रधानमंत्री को किस किसने सम्मान जायद पदक से सम्मानित किया, किस देश ने? तो वो किया संयुक्त अरब अमीरात ने। ऑप्शन सी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है सत्रह। निम्नलिखित में से कौन सा दर्रा उत्तर में नीलगिरी पहाड़ियों और दक्षिण में अन्नामलाई पहाड़ियों के बीच स्थित है? तो वो कौन सा दर्रा है? तो वो दर्रा है पालाघाट पास, यानी पालाघाट दर्रा। अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है अठारह। सुदर्शन पटनायक एक प्रसिद्ध हैं, तो आपने काफ़ी बार अखबारों में इनके इनके बारे में सुना हो, इनकी काफ़ी चर्चा में रहे थे ये। तो सुदर्शन चक्र, सुदर्शन पटनायक जो हैं वो एक चित्रकार हैं, मतलब रेत के चित्रकार, रेत के कलाकार हैं, माफ़ कीजिएगा, रेत के कलाकार हैं। सुदर्शन पटनायक जो हैं वो एक रेत के कलाकार हैं। ऑप्शन बी इज करेक्ट. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है उन्नीस। निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक में से एक थे? निम्नलिखित में से कौन कांग्रेस सोशलिस्ट पार्टी के संस्थापक में से एक थे? तो, तो वो थे option D is correct, Ram Manohar Lohia. अगला प्रश्न है, प्रश्न संख्या है बीस। रामकृष्ण मिशन के संस्थापक कौन थे? तो वो थे रामकृष्ण मिशन के जो संस्थापक थे तो वो थे स्वामी विवेकानंद। इनमें से एक तो कोई नहीं, इसका जो आंसर है ऑप्शन डी इज करेक्ट, इनमें से कोई नहीं। तो जो वो असल में थे वो थे स्वामी विवेकानंद, विवेका विवेकानंद। और इन्होंने कब इसकी स्थापना की थी? इन्होंने स्थापना की थी अठारह सौ सत्तावन में। तो इसका ऑप्शन डी इज करेक्ट, इनमें से कोई नहीं। और रामकृष्ण मिशन के संस्थापक थे विवेकानंद जी थे, उन्होंने अठारह सौ सत्तावन में इसकी स्थापना की थी। तो दोस्तों आज के सेशन में हमारे प्रश्नों की श्रृंखला यहीं पर समाप्त हुई।